आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कॉमनली यूज होने वाली मेडिसिन के बारे में। इन सभी मेडिसिन का यूज आप सभी को पता होना चाहिए। सबसे पहली मेडिसिन है पैरासीटामोल मेडिसिन, जो कि फीवर को कम करने के लिए या सर दर्द को कम करने के लिए यूज में ली जाती है। अगली मेडिसिन है सेट्रीजिन, जो कि एलर्जी के अंदर यूज की जाती है। जब किसी को बार बार छींक आती है, सर्दी जुकाम हो जाता है, आँख नाक से पानी आता है, स्किन रेड होती है, स्किन के ऊपर खुजली की प्रॉब्लम रहती है, तो इन सभी के अंदर इसका यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है एंटासिड, जो कि हमारे स्टोमक के अंदर जब ज़्यादा एसिड बनता है तो हमें एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है, पेट के अंदर गैस बनती है, जलन होती है, सीने के अंदर जलन, पेट के अंदर दर्द, ये सभी प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। तो मार्केट में आपको इनो नाम से सचेट देखने को मिल जाता है और आपको अलग अलग ब्रांड की एंटासिड सिरप देखने को मिल जाती हैं। इन सभी का यूज एसिडिटी के अंदर किया जाता है। अगली मेडिसिन है पैरासीटामोल के साथ डाइसाइक्लोमाइन की कॉम्बिनेशन वाली मेडिसिन। इसका यूज पेट दर्द को कम करने के लिए किया जाता है। तो बच्चों के लिए जो ड्रॉप और सिरप होती हैं उनके अंदर पैरासीटामोल मेडिसिन नहीं होती, डाइसाइक्लोमाइन के साथ सिमेथिकोन कॉम्बिनेशन में होता है। अगली मेडिसिन है ओमेप्राजोल मेडिसिन। जब किसी पेशेंट को रोज़ाना एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है तो उनके अंदर इनका यूज किया जाता है। यह हमारे स्टोमक के अंदर ज़्यादा एसिड बनने की प्रक्रिया को धीमा कर देती है, जिससे एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं होती। अगली मेडिसिन है पोविडोन आयोडीन। तो मार्केट के अंदर इसके आपको सॉल्यूशन और ऑइंटमेंट दोनों देखने को मिल जाते हैं। जब किसी के स्किन के ऊपर चोट लग जाती है या वहाँ पर खरोच आ जाती है तो इस ऑइंटमेंट को या इस सॉल्यूशन को वहाँ पर लगाया जाता है ताकि वहाँ पर कोई इन्फेक्शन ना हो और घाव जल्दी से ठीक हो सके। अगली मेडिसिन है विटामिन सी मेडिसिन, जो मार्केट के अंदर आपको लिम्सी नाम से मिल जाती है। तो किसी पेशेंट के अंदर इम्यूनिटी वीक होती है या उनके शरीर के अंदर विटामिन सी की कमी होती है तब इसका यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है ओंडानसेट्रॉन। जब किसी पेशेंट को उल्टी या मतली की शिकायत रहती है तो उनके अंदर इसका यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है एमोक्सिसिलिन के साथ पोटेशियम क्लेवुलनेट की कॉम्बिनेशन वाली मेडिसिन। ये एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है, इसका यूज काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। इस मेडिसिन का यूज बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अंदर किया जाता है, यानी कोई स्किन का इन्फेक्शन हो जाता है या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाता है, यूटीआई इन्फेक्शन हो जाता है, ईयर इन्फेक्शन, तो इन सभी इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है एम्ब्रोक्सोल, लिवोसाल्बुटामोल और गुआइफेनेसिन कॉम्बिनेशन वाली मेडिसिन। तो ये सभी मेडिसिन जब कॉम्बिनेशन में होती हैं तो उनका यूज वेट कफ के अंदर किया जाता है, यानी जो बलगम वाली खांसी होती है उसको ट्रीट करने के लिए इनका यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है फिनाइलेफ्रिन, क्लोरफेनिरामाइन और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन तीनों कॉम्बिनेशन में आती हैं। इनका यूज ड्राई कफ के अंदर किया जाता है, यानी जो सूखी खांसी होती है जिसके अंदर बलगम नहीं आता उसके अंदर इसका यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है हाइड्रोजन पेरोक्साइड तीन परसेंट सॉल्यूशन। इसका यूज पुराने या धूल मिट्टी वाले घाव होते हैं उनको धोने के लिए किया जाता है। अगली मेडिसिन है क्लोरहेक्सिडिन ग्लूकोनेट सिल्वर नाइट्रेट की कॉम्बिनेशन वाली मेडिसिन। तो ये क्रीम के फॉर्म में आपको देखने को मिल जाता है। मार्केट के अंदर आपको बर्निल और बर्न फ्री नाम से देखने को और साथ ही साथ ये आपको बर्नोल नाम से भी देखने को मिल जाता है। तो जब कोई व्यक्ति जल जाता है तो उस समय इसका यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है लैक्टिक एसिड बेसिलस। तो इन मेडिसिन का यूज दस्त या डायरिया के अंदर किया जाता है। अगली मेडिसिन है विटामिन ई कैप्सूल। तो ये मार्केट के अंदर आपको इवियन 400 नाम से मिल जाता है। जब किसी पेशेंट के अंदर विटामिन ई की कमी होती है तब इनका यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है फेनिरामाइन मेडिसिन। तो मार्केट के अंदर ये आपको एविल 25 नाम से मिल जाता है और इसका इंजेक्शन भी आता है। तो जब किसी पेशेंट को एलर्जी हो जाती है या उनको कोई मधुमक्खी डंक मार लेती है या कोई पैरासाइट काट लेता है तो एलर्जी होने के कारण इन मेडिसिन का यूज किया जाता है। इमरजेंसी के अंदर इंजेक्शन का यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है लिवोसिट्रिजिन मेडिसिन। तो इसका यूज भी एलर्जी के दौरान किया जाता है। जब किसी पेशेंट की स्किन पर ज़्यादा खुजली की प्रॉब्लम रहती है, रेडनेस हो जाती है या उनको सर्दी जुकाम बार बार छींक आती है, आँख नाक से पानी आता है, तो इसी कंडीशन में इनका यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है लैक्टुलोज सॉल्यूशन। तो मार्केट के अंदर ये आपको डुफालेक नाम से या लिवोलक नाम से भी देखने को मिल जाता है। तो इसका यूज होता है वो जब किसी पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहती है या उनको मल त्यागने में प्रॉब्लम आती है, तो जब ये सिरप या ये सॉल्यूशन पेशेंट को दिया जाता है तब उनको मल त्यागने में आसानी हो जाती है। अगली मेडिसिन है लैक्सेटिव सिरप। तो इन सभी मेडिसिन के अंदर milk of magnesia, liquid paraffin और सोडियम पिकोसल्फेट होता है। तो इन सभी दवाइयों का उपयोग होता है वो कॉन्स्टिपेशन या जिन पेशेंट को कब्ज की शिकायत रहती है उनके अंदर इसका यूज किया जाता है। अगली मेडिसिन है ओमनी जेल और वोलिनी जेल। तो इन दोनों का यूज दर्द को कम करने के लिए किया जाता है। जब किसी की बॉडी के अंदर दर्द होता है तो इस जेल को दर्द को कम करने के लिए वहाँ पर अप्लाई किया जाता है। तो आज हमने इन कॉमन मेडिसिन के बारे में जान लिया है जो ज़्यादातर यूज की जाती हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं।